टीम इंडिया के स्टार विकेट कीपर बल्लेबाज रिशब पंथ शुरुवाती इलाज के बाज अब मुंबई पहुंच चुके हैं 30 जिसंबर को उतराखंट जाते समय रिशब पंथ का भीशन सड़क हाथसा हुआ था इस हाथसे के बाद रिशब पंथ का धहरादून में इलाज चल रहा था लेकिन अब भार्दिक प्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने उन्हें बहतर इलाज के लिए मुंबई भीज दिया अब जो जानकारी आ रही है उसके मुताबिक पंथ को घुटने के ओप्रेशन के लिए लंदन भीजा जाएगा इतना ही नहीं इस ओप्रेशन से उबरने के लिए और चोट को पूरी तरह ठीक होने में करीब 9 महिने तक का समय लग सकता है मुंबई में रिशब पंथ के MRI स्केम किये जाएंगे इसके बाद ही लिगमेंट टियर की गंभीरता का पता चलेगा लेकिन इतना साफ है कि अब वो लंबे समय के लिए प्रिकेट के मैदान से दूर हो जाएंगे दरसल रिशब पंथ के इलाज के लिए उन्हें लंदन भेजने की खबर BCCI के सूत्र से ही मिली थी BCCI के एक अधिकारी ने बताया एक बाद डॉक्टरों को लगे कि वो सफर के लिए ठीक है उसके बाद उन्हें सरजरी के लिए लंदन भेजा जाएगा हमें भी नहीं पता कि उन्हें ठीक होने में अभी कितना वक्त और लगेगा इस वीडियो में फिलाला भी इतना ही है ट्रिकेट की खबरों से जोले रहने के लिए खबर विबाग को सब्सक्राइब करना ना भूलें और सब्सक्राइब करते समय नोडिफिकेशन बेल जरूर प्राच करें